तो बहुत बहुत स्वागत है जोरदार तरीके से मेरे टीएस एंट्री के जितने भी कैंडिडेट हैं। लगातार मैं जानता हूं आर्मी टीएस के जितने भी मेरे बच्चे हैं, जबरदस्त फॉर्म फिलिंग चल रही है पूरे भारत के अंदर। जितने भी बच्चे जेईई मेन में अपीयर हुए थे और उनके ठीक ठाक रैंक है। एडमिट मैंने तो कहा था कि भाई फाइव लाख रैंक तक आपको फॉर्म अप्लाई कर देना है टीएस एंट्री के लिए। पहले क्वेश्चन ये भी चल रहा है sir ten plus two navy B tech कब आएगा, बोले तो नेवी टीएस, तो उसका ही फॉर्म जल्दी अपडेट आपके सामने होगा। बट फॉर्म भरने के साथ साथ जो सबसे बड़ा चैलेंज आपके सामने है वो एसएसबी को लेके है। मैं जानता हूँ आपका बैकग्राउंड एकेडमिक्स में बहुत अच्छा रहा, तभी आपने जेईई में इतनी अच्छी रैंक ली है, बोर्ड में इतने अच्छे परसेंटेज लिए हैं, बट अब एग्जैक्टली इसके अपोजिट सब कुछ होने वाला है। अब आपका टेस्ट आपकी पर्सनैलिटी का है, अब आपके अंदर टेस्ट एक रियल पर्सनैलिटी का, रियल हीरो का है। तो एग्जैक्टली उस टेस्ट के लिए खुद को कैसे तैयार करना है, कैसे बेहतर करना है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो अगर फॉर्म फिलिंग हो गई है तो अब समय है उठ के बेहतर तैयारी में लगने का। इसलिए मैंने कहा कि आप कम्युनिकेशन को लेकर मत डरिए, जनरल अवेयरनेस को लेकर मत डरिए और एसएसबी ट्रेनिंग प्रोसीजर को लेकर मत डरिए, क्योंकि ये प्लान किसी चौदह दिन का प्लान नहीं बल्कि नाइन्टी डेज, सिक्सटी डेज का हम प्लान दे रहे हैं, वन मंथ का प्लान दे रहे हैं, केवल इस रीज़न से कि हम आपका असेसमेंट, फीडबैक और डेवलपमेंट तीनों हो प्रॉस्पेक्ट पे बेहतर काम करना चाहते हैं। और काम तो करना चाहते हैं, बट इस काम को और कैसे बेहतर हम कर रहे हैं और exactly as a T S aspirant आपको कैसे अपने एसएसबी के लिए और बेहतर ढंग से तैयार करना चाहिए, इन सारे विषय पे बात करने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं group captain Pandey sir. Sir बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you thank you Saurabh sir, thank you.
And sir exactly technical entries again sir, देश में ज़बरदस्त फॉर्म फिलिंग होती है। जेई का बच्चा ट्राई मार लेना चाहता है कि चलो यार जेईई मेन में अच्छी रैंक है, एडवांस में भी है, अगर आर्मी टेक्निकल कॉलेज में हो गया, इंडियन नेवल एकेडमी सर हमारा हो गया, तो इससे बेहतर क्या है कि जॉब भी सिक्योर है सर, डिग्री भी मिल रही है, सैलरी भी मिल रही है, सब कुछ सेट है।
बहुत अच्छी बात।
बट सर सब कुछ सेट पाने के लिए कुछ सेट करना भी पड़ता है। तो एग्जैक्टली मैं यही समझना चाहूँगा कि टेक्निकल एंट्री के जो कैंडिडेट्स हैं उनकी एसएसबी की क्या एक्सपेक्टेशन है और कैसे वो खुद पे इस समय काम करना सर स्टार्ट करें।
Saurabh sir, first of all मैं जितने मेरे टेन प्लस टू टी एस और नेवी टेक वाले जो एस्पिरेंट्स हैं उन सबको मैं ये बता दूं कि सबसे मुश्किल जो एसएसबी है वो टी एस और नेवी टेक है, सबसे मुश्किल है।
जी तगड़ी छटाई होती है सर स्क्रीन राउंड में।
इस और मुश्किल क्यों है?
हम
क्योंकि इसमें इतना बड़ा बैच हो जाता है, इसमें कोई Screening टेस्ट तो होती नहीं है कि यूपीएससी एग्जाम की तरफ उसमें।
इतना बड़ा बैच है जी जी, थ्री थ्री हंड्रेड के बैच आते हैं सर।
तो अब आप सोचिए से ये बच्चा जो अगर थोड़ा अच्छा भी है तो वो वहाँ पर भी चांसेस है कि स्क्रीन हो सकता है, because उसका बैच अगर बड़ा बैच है वो बोल बोलने का मौका नहीं मिला, ही मेक स्क्रीन आउट।
हम्म हम्म राइट हम्म राइट
तो आपको बच्चे को बहुत अच्छा होना है, you have to be perfect.
right sir, Perfect
और परफेक्ट होने के लिए जैसे कि आपने इतना अच्छा एग्जाम में जी आपने एडवांस मेन में आपने जैसे ज-, किया है, आपने जो जब तक ट्वेल्थ तक इतनी अच्छी पढ़ाई लेके परसेंट मार्क्स लेके आए हैं, अब आपको उससे भी बेहतर अपनी पर्सनालिटी को बनाना है, ताकि उन दो तीन मिनट में जो पहला जीडी राउंड होता है, Screening राउंड होता है, उसमें आपने अपने ऐसा इंपैक्ट बनाए कि आपको कोई स्क्रीन आउट ना कर सके।
जी हम्म बनाना है, सही बात है, राइट राइट ना कर सकें
पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये कि उसके बाद Screening होने के बाद भी जो पाँच दिन का एसएसबी होता है वो भी बहुत ही डिफिकल्ट एंड कॉम्पिटिटिव होता है सर।
जी जी राइट सर,
और अभी तक जो हम पढ़ाई पर ध्यान देते रहते हैं, लगातार बुकिश नॉलेज है हमारी, हमने खूब अच्छा किया है, लेकिन हमने बाकी सारी चीज़ों पर ध्यान नहीं दिया है, ना आउटडोर्स पे, ना एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ पे, ना कोई अपने फ्रेंड्स के सर्कल में या मूवीज़ में, सीरियल में देखे ध्यान नहीं दिया।
नहीं कभी नहीं। आज की जनरेशन में और प्रॉब्लम है सर।
यही प्रॉब्लम, this
पहले तो मौका मिल भी जाता था, स्कूल भी बहुत सारे एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ को सपोर्ट करते थे, but day by day sir उन चीज़ों में गिरावट आनी शुरू।
गिरावट आने, और वो एक, एक तरह से हानिकारक है हमारे ऑफिसर लाइक क्वालिटीज़ को जज करने के लिए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है।
राइट, हानिकारक है। राइट सर।
यहाँ अगर बच्चा आता है, हम फोकस करते हैं कि वो चीज़ें जो मिस की है वो हम उसको इम्प्रूव कर सकें।
हम्म जी जी राइट सर। तो बेसिकली अब अगला प्रश्न यही होगा कि एक अभी इनके अंदर डर कम्युनिकेशन को लेके है, जनरल अवेयरनेस में बिल्कुल सर जीरो हैं, और एसएसबी में भी लेकिन इनके अंदर डर समाया रहता है।
हम्म,
स्पेशली जब मैं एसएसबी की बात करता हूँ तो आउटडोर से बड़े डरे रहते हैं एग्जैक्टली।
हम्म,
और साइकोलॉजी टेस्ट में भी ये घबराते हैं कि एग्जैक्टली मुझे किसकी स्टोरी कॉपी कर लेनी है, क्या कर लेनी है।
हम्म।
तो सर इन्हें एग्जैक्टली उसके लिए किस तरह से काम करना चाहिए?
देखिए सर, मैं बताऊं आपको, <coughs> एक तो इस छोटे से वीडियो में मैं इनको इतना ज्ञान नहीं दे पाऊंगा, लेकिन मैं सिर्फ आपको हिंट्स देता हूं।
एग्जैक्टली। हम्म हम्म
पहली चीज़ तो ये कि अपने अंदर एक कॉन्फिडेंस लेके आना पड़ेगा।
राइट
फिर मैं, मैं हूं, मैंने कुछ काम किया है, मैंने एक एग्जाम पास किया है और मैं इतने अच्छे परसेंटेज लेके आया हूं और मैं एग्जिस्ट करता हूं और अब मैं अच्छा करूंगा, मेरी पर्सनैलिटी अच्छी है।
राइट किया है। हम्म राइट
तो once you gain self confidence, चीज़ें will start falling in place.
हम्म Right sir.
And second most important thing is the communication skills.
हम्म
अगर एक इंसान बोलता अच्छा है, बोल अच्छा पाएगा, और अगर वो बोलेगा अच्छा, उसका इंप्रेशन अच्छा पड़ता है ऑन the psychologist.
अच्छा ही पड़ेगा, लाजमी सी बात है सर।
और दूसरी चीज़ ये कि जो हम लोग मार्केट में इतने यूट्यूब वीडियोस आ रहे हैं, इतने ज़्यादा हैं कि मतलब ज्ञान ज्ञान मिल रहा है चारों तरफ।
बहुत सारी चीज़ें हम्म
मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इन भ्रम में न पड़ें और कंफ्यूज न हो, क्योंकि अगर एक लड़का नॉट रिकमेंडेड है, वो आपको सिखा रहा है कुछ या रिकमेंडेड सिखा रहा है, उसको ये नहीं पता कि वो किस चीज़ में फेल हुआ है, किस में पास हुआ है।
ना पड़े, राइट। सही बात है। और डीआईपीआर ट्रेंड नहीं है सर, वो qualified ही नहीं है।
He not trained, he not trained.
Right sir.
तो उस भ्रम में ना आए। You come to a coaching institute जैसे हमारा है, जहां पर ट्रेंड सर हैं, आपको बताएंगे कि क्या करना है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अपने आप पर्सनालिटी विश्वास रखिए और उस पर ये भरोसा रखिए कि जब मैं यहाँ आऊँगा नब्बे दिन के अंदर मेरी पर्सनालिटी जो रिक्वायरमेंट है एसएसबी की, वो मैं पूरी कर पाऊंगा।
विश्वास रखिए। जैसे सर एक पॉलिसी मैं बार बार रख रहा हूँ, assessment plus feedback plus development, तो बेसिकली ये क्या है सर 90 डेज में इसका क्या एक्चुअल रूप है सर?
सर देखिए, तीन स्टेजेस होती है।
जी
पहला, एक रॉ मेरे सामने मटेरियल आया, उस मटेरियल को मैंने देखा, मुझे कितनी मेहनत करनी है इस पर, मैंने उस पर शुरू कर दिया, ठीक है, ये मेरा असेसमेंट हो गया।
ठीक है। हम्म ठीक है।
यहाँ पर बच्चा मेरे सामने आया, उसको मैंने देखा, भाई तुमने, तुम्हारे अंदर ए बी सी डी ये प्रॉब्लम्स हैं, कर दिया।
जी ठीक है। हम्म
उसके बाद आता है आपका डेवलपमेंट।
डेवलपमेंट पार्ट
आपने टाइम दिया उसको, जब टाइम दिया, आपने टाइम दिया उस बच्चे को बताने के बाद कि तुम कहाँ हो, यहाँ हो, हमें यहाँ चाहिए।
टाइम दिया सर, 90 डेज का प्लान यही है एग्जैक्टली। हम्म
अब वो बच्चा धीरे धीरे अपनी पर्सनैलिटी को ट्रांसफॉर्म करेगा, मास नहीं करेगा, वो कॉपी नहीं करेगा, वो ट्रांसफॉर्म करेगा।
एग्जैक्टली मास नहीं करे। एग्जैक्टली ट्रांसफॉर्म करेगा।
वो चीज़ ले आके धीरे धीरे वो उस लेवल पे आना शुरू कर देगा जहाँ रिक्वायरमेंट है, वहाँ आ जाएगा।
जी।
अब आपने उसको डेवलपमेंट उसका किया, नाउ लास्ट में आपने क्या किया, फीडबैक। फीडबैक का सिस्टम ये है कि आपने उस बंदे को बताया कि तुम यहाँ थे, तुमको ये किया and now you are here, और इतना स्कोप है इसको इंप्रूव करो, और 90 डेज कंप्लीशन पे वो बंदा एकदम एकदम रॉ, मतलब एकदम फिनिश प्रोडक्ट बन के आता है।
और यहाँ। ये। बिल्कुल सर। एक बड़ा अच्छा वर्ड आपने यूज़ किया मास, और साथ ही साथ आपने यूज़ किया कि हर पर्सनैलिटी यूनिक है।
जी,
ये डिफरेंस बच्चों को समझना सर बहुत ज़रूरी है।
बहुत जरूरी है।
एक्चुअली बच्चे जब इसको सब्जेक्ट की तरह देखते हैं तो सब उनको लगता है एक सब्जेक्ट का हम टेस्ट लिख रहे हैं, बट आपने बड़ा अच्छी बात कहा कि ये मास नहीं है, ये एक यूनिक पर्सनैलिटी का टेस्ट है, जहां हर पर्सनैलिटी अपने आप में यूनिक है, इंडिविजुअल है।
That's right. बिल्कुल बिल्कुल, अपने आप एकदम इंडिविजुअल है सर।
जी।
हर एक पर्सनालिटी में प्लस और माइनस है, हर चीज़ है, और वो प्लस माइनस हम रियलाइज कराते हैं इनको, वही फीडबैक है, उनको बता दिया।
माइनस है। जी जी। हम्म हम्म राइट। हम्म
अब नाउ उसको क्या करना है, अपने माइनसेस को कम करना है, प्लसेस को इंप्रूव करना है, बराबर आना है।
हम्म। तो यहाँ एक बड़ी चीज हो गई सर के द्वारा जो एक्सप्लेन की जा रही है कि आपको इंडिविजुअल फीडबैक मिल रही है, आप मास फीडबैक नहीं ले रहे हैं, क्योंकि कॉमन मेथोलॉजी तो चल ही नहीं सकती।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
आपका इंडिविजुअल पर्सनालिटी, भाई आपका Interview में इंडिविजुअल में क्या इशू है, वो आपकी पर्सनालिटी है, वो आपका पीआईक्यू फॉर्म है, किसी और से कैसे लिंक कर सकता है।
एग्जैक्टली नहीं, बिल्कुल नहीं।
आपकी साइकोलॉजी का टेस्ट हुआ है TAT WAT S R T S T का, आप जीटीओ में परफॉर्म कर रहे हैं ग्रुप के अंदर, तो आप इंडिविजुअल हैं और इंडिविजुअली आपका एनालिसिस होना और इंडिविजुअल फीडबैक मिलना बहुत जरूरी है, जो मुझे लगता है भारत में कहीं नहीं मिलता सर बच्चों को।
जी। नहीं मिलता।
ओवरऑल बस प्रोसेस फॉलो करा दिया जाता है, बात खत्म।
और ये 90 डेज तो कहीं है ही नहीं सर, किसी ने सोचा भी नहीं।
हम्म, जी जी जी
मतलब इतनी हमें खुशी हो रही है कि आपने इसी नॉर्मल फीस में जो फीस मिलती है 14 डेज की, 90 डेज का बच्चा मिल रहा है।
जी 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 हमने एग्जीक्यूशन दिया।
I think it's a very lucky. मैं तो कहूँगा कि ये तो एक लॉटरी है आप लोगों के लिए, एक लॉटरी है।
हाँ बिल्कुल सर।
इस लॉटरी को गंवाइए मत और तुरंत फौरन ज्वाइन करिए आप।
हम्म हम्म और हमने इसीलिए इसको hundred percent sure shot selection batch भी कहा है।
बहुत अच्छा दिया।
उतना विजन हो, उतना डेडिकेशन हो, तभी हमारे पास आए। क्योंकि सर मैं हमेशा कहता हूँ कि सालों साल आपने एक रिटर्न को क्वालिफाई करने के लिए टाइम दिया, वो जेई का हो, एनडीए हो, कोई भी हो sir, X Y Z, but SSB के लिए भी एक समय चाहिए है सर, इसको आप मजाक में मत लीजिए।
एग्जैक्टली रहिए, मत लीजिए।
और ये जो देश के अंदर चौदह दिन का, सात दिन का, दस दिन का प्रोसेस चलता है सर, एक ये फॉर्मेलिटी है।
एग्जैक्टली
आप जाते हैं, एक प्रोसेस आप फॉलो करते चले, तो वो तो SSB बोर्ड में भी जाके आप फॉलो करके चले जाएंगे same to same, but इसमें असेसमेंट, फीडबैक, डेवलपमेंट कहाँ था?
exactly exactly सब चीज़ that's right.
तो that is important, और वो उसी सोच के साथ हमने खड़ा किया है। तो बिल्कुल जितने भी टीएस के बच्चे, मैं यही कहना चाहूंगा बेटा ये बहुत अहम समय है, उठिए, बैग पैक करिए और पहुंचिए हमारे साथ, इस स्पेशल प्लान का हिस्सा बनिए। बेहतरीन असेसर है, अच्छा गाइडेंस मिलेगा और एग्जैक्टली जो आप में डेवलप होना चाहिए वो हम चीज़ें डेवलप करेंगे। कम्युनिकेशन प्लस हम आपका जो है इसमें कम्युनिकेशन अवेयरनेस पार्ट भी हम ऐड कर रहे हैं।
अवेयरनेस भी।
लास्ट मैसेज सर हमें सभी टीएस बच्चों, क्योंकि बड़ा मॉस है सर, देश के अंदर बड़ा क्राउड है ये, क्या कहना चाहेंगे आप अपनी तरफ से सर?
मैं बस यही कहना चाहूँगा कि जो फैसिलिटी आपको यहाँ मिलेगी MKC में, वो फैसिलिटी आपको और कहीं नहीं मिलेगी। और मैं भी इस ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा रहा हूँ पिछले कई सालों से, और मुझे बहुत खुशी है कि यहाँ पर जो भी बच्चे आएंगे उनको ये मैं समझता हूँ कि रिजल्ट एश्योर्ड हो जाएगा उनको, एश्योर्ड हो जाएगा, बिकॉज हमारा ये 90 डेज में जिस तरह से मेहनत की जा रही है बच्चों पे, वो रंग अब डेफिनेटली पक्का लाएगी लाएगी और आपका सपना इंजीनियर बनने का Indian Army में वो पूरा हो सकता है।
जी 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 शॉर्ट ही टारगेट है सर। जी बिल्कुल। बिल्कुल भरेंगे सर। तो ये थी आपके लिए स्पेशल वीडियो, कैसा लगा आप लोग जरूर बताइएगा। बाकी कोई क्वेरीज हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करें। दिल से एक बेहतर प्रयास किया है हम सब ने और हम चाहते हैं कि आपका श्योर शॉर्ट रिकमेंडेशन हो। तो welcome to MKC for the special SSB program for the 90 days. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।